आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन हमारे पास the value of tan x plus two tan two x upon tan x can not lie between one and five, is it true और फॉल्स। ठीक है, ये जो आपके पास फंक्शन चल रहा है यहाँ पे, है ना, एक्स में जो फंक्शन चल रहा है एफ एक्स, इसकी वैल्यू आपके पास वन से फाइव के बीच में लाई नहीं करेगी। आपको चेक करना है ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है। ठीक है, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं हम यहाँ पर और चेक कर लेते हैं कि वन से फाइव के बीच में लाई करेगा नहीं करेगा। ठीक है, देखो सबसे पहले तो आप क्या करें, इसको अलग अलग कर लें। तो आपके पास tan x के साथ ये tan x अलग होगा तो वन हो जाएगा और टू ऊपर हो जाएगा tan 2x और डिनोमिनेटर में हो जाएगा tan x। ठीक है, tan 2x का फॉर्मूला अप्लाई कर लेते हैं हम यहाँ पर। तो tan 2x का फॉर्मूला होता है हमारे पास two tan x upon one minus tan square x, और डिनोमिनेटर में एक tan x पहले से चल रहा है। ठीक है, इस tan x को डिनोमिनेटर में चलने दें, tan 2x का फॉर्मूला अप्लाई किया तो two tan x upon one minus tan square x. ठीक है, तो आपके पास यहाँ tan x से tan x तो कैंसिल हो गया। tan x से tan x अगर आपके पास कैंसिल हो जाता है तो ये बचता है f x equal to one plus four upon one minus tan square x. ठीक है, अब यहाँ पर हम बात करें tan x की। tan x जो वैल्यू आपके पास हुआ करती है, है ना, tan x की वैल्यू तो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी के बीच में होगी। ठीक है, और tan स्क्वायर एक्स चल रहा है तो स्क्वायर एक्स चल रहा है तो इसका मतलब नेगेटिव तो हो नहीं सकता। तो tan स्क्वायर एक्स तो आपके पास ऑलवेज कैसा होता है, greater than equal to zero होता है। ठीक है, मतलब ये कैसा होगा, या तो जीरो होगा या जीरो से ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि स्क्वायर चल रहा है आपके पास। क्लियर? तो एक तरीके से अगर हम बात करें यहाँ पर तो आपके पास एफ एक्स ये हो गया one plus four upon one minus tan x या टेन स्क्वायर एक्स, मान लो आपने tan x को पी ले लिया आपने तो, ठीक है, या फिर सिंपल टेन स्क्वायर एक्स को आपने कैसा ले लिया, पी ले लिया। क्लियर? ये हमने यहाँ बता दिया पी क्या हो गया, पी हो गया टेन स्क्वायर एक्स, जिसकी वैल्यू हमको पहले से पता है greater than equal to zero होगी। ठीक है, अब यहाँ पर आप देखें आपके पास p की वैल्यू जो चल रही है वो कैसी चल रही है, p चल रहा है आपके पास greater than equal to zero, यही चल रहा है। तो आप अगर यहाँ p को जीरो भी लेंगे तो भी आपके पास वन प्लस फोर बनेगा, मतलब फाइव आएगा, है ना। तो वन से फाइव के बीच में तो नहीं आ रहा ना, वन से फाइव के बीच में तो नहीं आ रहा फाइव। ठीक है, फिर आप p को जीरो से ग्रेटर करते हैं। ठीक है, देखो आपके पास यहाँ पर हम बात करें p इक्वल टू जीरो के लिए भी एक जो एफ एक्स है, है ना, ये वन से फाइव के बीच में नहीं आ रहा। क्लियर? फिर आप p को जीरो से इंक्रीज करते हो, चलो जीरो से वन तक आप इंक्रीज करते हो तो क्या होगा? ज़ीरो से वन तक इंक्रीज करेंगे तो डिनोमिनेटर जो है वो तो वन से भी कम हो जाएगा। डिनोमिनेटर वन से कम हो जाएगा तो ये नंबर जो है, ये फोर से भी ज़्यादा हो जाएगा। फोर से ज़्यादा नंबर के साथ वन ऐड करूँगा तो एफ़ एक्स कैसा आएगा? एफ़ एक्स आपके पास ग्रेटर देन फाइव आएगा। यहाँ पर एफ़ एक्स कैसा आ रहा था? इस केस में अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपके पास एफ़ एक्स आ रहा था फाइव। क्लियर? तो भी कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही थी। या ऐसा बोल दो कि जो स्टेटमेंट लिखा हुआ था वो ट्रू था, क्योंकि स्टेटमेंट में ये स्टेटमेंट में भी यही बोला हुआ है कि वन से फाइव के बीच में नहीं आना चाहिए। तो इसका मतलब देखा जाए तो ये भी करेक्ट बात थी, फाइव वन से फाइव के बीच में नहीं आ रहा, ये भी करेक्ट बात है, वन से फाइव के बीच में नहीं आ रहा, ठीक है। अब चलो आपने क्या किया, पी की वैल्यू आपके पास वन से ज़्यादा हो गई, तो पी की वैल्यू जब आपके पास वन से ज़्यादा हो जाएगी तो क्या होगा? तो पी की वैल्यू जब आपके पास वन से यहाँ से ज़्यादा चली गई, देखो अगर वन भी रहता है तो वन के केस में तो ये इनफाइनाइट चला जाता है है ना। अगर आप वन भी सोचते रहे हैं यहाँ पर तो ये वन के केस में भी कैसा हो जाएगा, इनफाइनाइट चला जाएगा, मतलब ग्रेटर देन फाइव तो आएगा। अब p ग्रेटर देन वन होता है तो ग्रेटर देन वन में ये क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। ये नेगेटिव हो जाएगा तो ये कंप्लीट नेगेटिव हो जाएगा, और वन में से कोई नंबर अगर आप माइनस करेंगे तो आपके पास कैसा आएगा, लेस देन वन आएगा। क्लियर? तो इसका मतलब सिंपल सी बात है, आपने ये p जो है वो greater than equal to zero ही होना था, ज़ीरो भी पे भी देख लिया, ज़ीरो से वन के बीच में भी देख लिया और वन से ग्रेटर पे भी देख लिया। आपके पास किसी भी केस में एफ़ एक्स की वैल्यू जो है वो वन से फाइव के बीच में नहीं आएगी, और स्टेटमेंट भी यही लिखा हुआ है, ठीक है। इसका मतलब गिवन स्टेटमेंट कैसा है, गिवन स्टेटमेंट जो है आपके पास ट्रू है। क्लियर?
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।